हेलो ट्रेडर्स, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है और एक नए लर्निंग वीडियो में। तो आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं धन के ब्रोकरेज के बारे में। तो जितना एक्चुअल में कंपनी क्लेम करती है, क्या वाकई में उतना ही हमसे चार्ज किया जाता है? तो इसी चीज़ को आज हम लोग एनालाइज करने वाले हैं और उसी का कंक्लूजन हम लोग ढूँढने वाले हैं। तो इसमें हम लोग इक्विटी और ऑप्शंस दोनों सेक्शन को कवर करने वाले हैं और और सेपरेटली इसके ब्रोकरेज कैलकुलेटर की मदद से हम लोग देखने की ट्राई करेंगे कि एक्चुअल में जो कंपनी हमसे मार्केटिंग के थ्रू बताती है कि कितना चार्ज है और जो रियलिटी में हमसे चार्ज किया जाता है, दोनों में कितना डिफरेंस है। तो ये जानने के लिए हम लोग इस वीडियो को कंटिन्यू करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि कंपनी क्या क्लेम करती है और कितने रुपये बोल के इसका मार्केटिंग किया जाता है पब्लिक के सामने। तो यहाँ पे हम लोग आ गए हैं धन के ऑफिशियल साइट पे और इसके प्राइसिंग सेक्शन में यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे इक्विटी सेक्शन के लिए इसमें लिखा गया है ट्वेंटी रुपीज़ का चार्ज या फिर पॉइंट ज़ीरो थ्री परसेंट, जो भी लोअर होगा वो चार्ज किया जाएगा। वहीं अगर ऑप्शंस की बात की जाए तो इसमें यहाँ पे लिखा हुआ है ट्वेंटी रुपीज़ फ्लैट चार्ज। तो यहाँ पे कहीं मेंशन नहीं है कि इसमें एक्सटर्नल कोई एडिशनल चार्ज लगने वाला है या फिर कोई हिडन चार्ज है, ये भी मेंशन नहीं है। जबकि ये चार्ज किया जाता है वो आपको आगे चल के वीडियो में पता चल जाएगा। तो आइए इसके कैलकुलेटर की मदद से हम लोग देखने की कोशिश करते हैं कि एक्चुअल में कितना चार्ज किया जाता है। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले आपको मैं क्लियर कर दूँ कि यहाँ पे हमने बाइंग प्राइस एक सौ रुपये डाला हुआ है, सेलिंग प्राइस एक सौ बीस रुपये डाला है और जो हमने लॉट साइज़ रखा है वो एक हज़ार का रखा है इक्विटी सेक्शन के लिए। और इसमें जो हमारा ब्रोकरेज बना है वो हम लोग देख लेते हैं एक बार। यहाँ पे जो हमसे Brokerage Charges किया गया है वो फोर्टी रुपीज़ किया गया है और इसके अलावा हमसे other charge forty nine point eight rupees लिया गया है। और जो यहाँ पे पी एन एल बन के आया है वो ट्वेंटी थाउजेंड है, जिसमें हमारा जो नेट पी एन एल बन के आया है वो nineteen thousand nine hundred eleven रुपये के आसपास बन के आया है। तो इसमें कौन-कौन से एक्स्ट्रा चार्ज हमें लगते हैं ब्रोकरेज के अलावा वो भी एक बार हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले जो ब्रोकरेज लगता है वो फोर्टी रुपीज़ है। उसके बाद एक्सचेंज का ट्रांजैक्शन चार्ज सेवन रुपीज़ यहाँ सेवन पॉइंट वन फाइव है। उसके बाद डी पी चार्जेस ज़ीरो है, क्लियरिंग ज़ीरो है, सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स ये सबसे ज़्यादा लग रहा है, ये थर्टी रुपीज़ के आसपास लगा हुआ है। और जो सेबी का चार्ज है वो पॉइंट टू टू रुपीज़ है। वहीं पे इन्वेस्टर प्रोटेक्शन का जो चार्ज लगा हुआ है वो पॉइंट टू टू रुपीज़। और साथ में यहाँ पे हमें जीएसटी चार्ज किया गया है eight point four nine rupees, यानी साढ़े आठ रुपये के आसपास हमें चार्ज किया गया है। ये सब टोटल टैक्स को अगर जोड़ें तो ये eighty nine point eight rupees होता है। तो ये टोटल जो hidden Charges होते हैं जो आपको पे करने पड़ते हैं। हम लोग जब भी नॉर्मली धन का जो एडवर्टाइज़ देखते हैं उसमें यहाँ पे फ्लैट ट्वेंटी रुपीज़ या फिर ट्वेंटी रुपीज़ बोल के इसको एडवर्टाइज़ किया जाता है, बट एक्चुअल बेसिस में देखा जाए तो यहाँ पे काफ़ी सारे hidden Charges होते हैं। अब सेम क्वांटिटी को हम लोग ऑप्शंस में भी देख लेते हैं कि ऑप्शंस में कितना चार्ज किया गया है। तो, तो इसी डेटा को अब हम लोग ऑप्शंस के लिए देखेंगे कि इसमें क्या डिफरेंस आता है, कि इक्विटी और ऑप्शंस में कितना डिफरेंस आ जाता है चार्जेस में।
तो अब हम लोग आ गए हैं यहाँ धन के ऑप्शंस के कैलकुलेटर में। तो इसमें भी मैंने कैलकुलेशन को फेयर बनाने के लिए सारा डेटा सिमिलर बनाया है। जो हमारा पीएनएल हो वो ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास उसमें भी था, तो इसमें भी हमने लगभग उतना का ही पीएनएल रखा है, ताकि जो चार्जेस वगैरह का जो कैलकुलेशन है वो आपको ईजिली समझ में आए। अब देख लेते हैं, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि जो ग्रॉस पीएनएल बना है वो ट्वेंटी थाउजेंड है और इक्विटी में भी हमने सिमिलर रखा था। और यहाँ पे जो हमारा नेट पीएनएल बन के आया है वो nineteen thousand seven hundred forty three rupees point six eight, तो लगभग nineteen thousand seven hundred forty four के आसपास में यहाँ पे नेट पीएनएल बन के आया है। अब यहाँ पे जो चार्जेस की बात करें तो यहाँ पे ब्रोकरेज फोर्टी रुपीज़ इक्विटी में भी लगा था और इसमें भी सिमिलर ही लगा है ऑप्शंस के लिए भी, बट यहाँ पे जो चार्जेस हैं वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए हैं। एक्सचेंज ट्रांजैक्शन चार्ज की बात करें तो यहाँ पे हंड्रेड एंड टेन रुपीज़ लगा हुआ है, डीपी ज़ीरो है, क्लियरिंग ज़ीरो है, security transaction tax seventy five rupees लग गए हैं। वहीं अगर सेबी टर्नओवर की बात की जाए तो point two two rupees, investor protection charge का one point one zero rupees, stamp duty यहाँ पे तीन रुपये लग गया है और जीएसटी ट्वेंटी सेवन रुपीज़ लगा हुआ है। इक्विटी में स्टैम्प ड्यूटी नहीं लगा था, इसमें यहाँ पे लगा हुआ है। वहीं अगर टोटल टैक्स की बात की जाए तो यहाँ पे two fifty six point three two rupees लगा हुआ है। तो काफ़ी ज़्यादा ब्रोकरेज यहाँ पे पे करना पड़ रहा है ऑप्शंस के लिए। तो ये चीज़ आपको समझने में काफ़ी हेल्प करेगी कि आपको ऑप्शंस में ट्रेड करना है या फिर इक्विटी मार्केट में वर्क करना चाहिए। तो अगर मेरा सजेशन की बात की जाए तो अगर आप एक बिगनर हैं तो आपको इक्विटी में वर्क करना चाहिए, बिकॉज़ आप ऑप्शंस में वर्क करते हैं तो आपका काफ़ी ज़्यादा ब्रोकरेज चला जाएगा। जितना आप प्रॉफिट नहीं बनाएंगे उससे ज़्यादा आपका ब्रोकरेज चला जाएगा। और साथ ही साथ अगर आप एक न्यू ट्रेडर होंगे तो आपका काफ़ी सारे लॉसेस भी होंगे, तो आपको काफ़ी बड़ा लॉस झेलना पड़ेगा इस चक्कर में। तो अगर इक्विटी और ऑप्शंस की बात की जाए तो दोनों में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है, ऑलमोस्ट डबल से भी ज़्यादा चार्ज किया गया है ऑप्शंस के लिए। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आई होप आपको भी ये वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। मिलते हैं किसी नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। और अगर आपने अभी तक धन का अकाउंट ओपन नहीं किया है तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप ओपन कर सकते हैं। आज की वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।